दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने जोतिस चैनल एश्टो पंडी तरुन भार्दवाज में आज हम आपको उन बातों के विशे में जानकरी देने वाले हैं जो बार-बार आपकी सभी योजनवों तथा कारियों में बाधा बनी हुई है वैसे तो इस रासी के लोग अत्यन्त बुद्धिमान, सासी, तीर्व, इसमन सक्ती तथा भाग्या के धनी होते हैं लेकिन कुछ चीजे जो आपको इस कठिन समय में समझ नहीं आ रही हैं इनसे आपको हमेशा के लिए छुटकरा दिलाएंगे कोई वैक्ती सर्वगून संपन नहीं होता है हर वैक्ती में छोटी-छोटी कम्या होती है वैसे तो आपकी रासी अती सरेष्ट है लेकिन समझदार वैक्ती इन कमजोरियों को अपनी ताकत बनाता है सभी समश्याओं से बचना है तो ध्यान से सुने इससे पहले ये दिया आप चैनल पर नए है तो चैनल को सबस्क्राइब करने और अपना आशिरवाद जरूर दे दोस्तो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं ये समश्याओं आपको लक्से से भटका रही हैं इन्हें आज ही छोड़ दें मेशरासी के जातक मंगल स्वामी होने के करण इन्हें गुस्सा बहुत जल दाता है लेकिन अच्छी बात है यह गुस्सा अधिक समय तक नहीं रुकता है इन्हें अपना अपमान बिल्कुल पसंद नहीं है इन्हें थोड़े समय के लिए भी अवाइड किया जाए तो ये बावरे हो जाते हैं किसी बात के वाद विवाद पर अच्टाधिक अग्रेशिव हो जाते हैं जिद्धी सोभाव के होते हैं परिवार के किसी सदस्य से इनकी घटपट रहती है लेकिन उसे सत्रू नहीं मानते हैं गल्ती तुरंत नहीं मानते हैं दिमाग सांत होने पर समझते हैं सभी को अच्छा मानते हैं इसलिए भावनाव में बह जाते हैं तथा अपना नुकसान कर लेते हैं कारियों को जल्दी जल्दी करने की इच्छा रखते हैं इस कारण कारिय कभी कभी सतीक्ता से नहीं हो पाता है आपको एक बात बता दें कि ये समझ्चाएं सभी मेशरासी वालों के साथ नहीं हो है क्योंकि ये चीज़े आपकी जन्म कुंडली पर भी निर्भर करती हैं लेकिन अधिकतर ऐसा होता है मेशरासी को इन सभी समझ्चाओं को हमेशा के लिए समाप्त करने के लिए हम आपको उपाई बताने वाले है आपको मंगल के मंत्र ओम, क्राइ, क्री, क्रों, सै, भुमाए नमे मंत्र का जाप करना चाहिए या आप एक छोटा मंत्र भी कर सकते हैं ओम, अंग, अंगार का नमे मंत्र का ग्यारा माला जब 41 दिन तक कर ले आपकी सभी समझ्चाए हमेशा के लिए समाप्त हो जाएंगी